हेलो दोस्तों, welcome to our channel WheelsTuber. तो जैसे कि बहुत सारे लोगों के ये रिक्वेस्ट आ रहा था कि Honda City का एक ड्राइविंग रिव्यू देने के लिए प्रॉपर, तो मैंने Honda City ZX CVT लिया है, ऑलमोस्ट टू मंथ्स होने वाला है। तो मैंने अभी रिसेंटली एक ट्रिप किया है, तो मेरा घर से जाने आने का जो टोटल डिस्टेंस है 245 किलोमीटर्स था। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक प्रॉपर ड्राइविंग रिव्यू देते हैं इस ट्रिप का। तो मैंने ये ड्राइविंग रिव्यू देते हुए टोटल चार मेन चीज़ों की कंसिडर किया है। नंबर वन है Mileage, नंबर टू है Driving Comfort, नंबर थ्री है AC performance and number four है Cabin Noise. तो सारे पॉइंट्स को एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले Mileage के बारे में बात करते हैं, जो इंडियन मार्केट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
तो दोस्तों ट्रिप शुरू करने के पहले ही जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मैंने ट्रिप बी को रीसेट किया और मेरा ट्रिप शुरू किया। और यह है हमारा ट्रिप बी का डिटेल्स। जब मेरा पूरा ट्रिप खत्म हुआ और मैं घर में पहुंच गया था तो हम लोग देख सकते हैं कि twenty four four point three kilometre drive हो चुका है और जो एवरेज Mileage है वो thirteen point two kilometre per litre है।
तो मैं ये कह सकता हूँ कि जहाँ पे प्योर हाईवे था, एकदम नॉन स्टॉप, जहाँ पे 80-90 का स्पीड मेंटेन कर रहा था, वहाँ पे मोर देन 16 किलोमीटर पर लीटर जो है Mileage मिल रहा था। बट सिटी एरिया में it was somewhere around 10 to 10.5 kilometre per litre, क्योंकि रोड कंडीशन बहुत ही मिक्स था। Out of 245 kilometre most probably 50 to 60 kilometre proper highway होगा, बाकी सिटी एरिया है या तो विलेज एरिया है या तो हिली एरिया है जहाँ पे आप गाड़ी को इतना ज़्यादा स्पीड में नहीं चला सकते हैं।
तो मुझे लगता है कि Mileage डिसेंट है। आप आपका ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
दूसरा पॉइंट है Driving Comfort. तो Honda City का Driving Comfort बहुत ही अच्छा है। राइड क्वालिटी और व्हीकल का जो हैंडलिंग है, दोनों का एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, मैं बोलूँगा इस कार में। मैं नॉन स्टॉप ड्राइव किया, मुझे कोई थकान महसूस नहीं हुआ। ड्राइविंग को मैंने काफ़ी एंजॉय किया फैमिली के साथ। इवन मेरे जो ढाई साल के बच्चे हैं उसने भी काफ़ी एंजॉय किया, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। तीसरा है एसी का परफॉर्मेंस। तो एसी का परफॉर्मेंस जो है दोस्तों, बहुत सारे गाड़ी में हम लोग इसके बारे में कंप्लेन सुनते रहते हैं। तो मैंने जो ये ट्रिप किया एकदम पीक समर आप बोल सकते हो, अप्रैल सेकेंड वीक में।
ड्राइविंग मोस्टली मैंने दोपहर को ही किया है, एकदम कड़ी धूप में, वो भी एसी को 40 टू 50 परसेंट ही रखा था मोस्ट ऑफ द टाइम्स.
तो उस टाइम में भी अगर एसी का परफॉर्मेंस हम लोग देखते हैं तो बहुत अच्छा था। गाड़ी में वेंटिलेटेड सीट नहीं है, लेकिन तब भी मेरा बैक साइड जो है स्वेटिंग नहीं हुआ है। मुझे वेंटिलेटेड सीट का ज़्यादा कुछ कमी महसूस नहीं हुआ। ऑफकोर्स वेंटिलेटेड सीट होता तो बहुत अच्छा Comfort मिलता, बट ये कोई डिस्कम्फर्ट का रीज़न नहीं था कि वेंटिलेटेड सीट्स कार में नहीं है। तो मुझे लगता है कि गाड़ी का जो ओवरऑल कूलिंग है बहुत अच्छा है। आप एकदम पीक समर में भी फैमिली को लेकर ट्रेवल कर सकते हैं और आपको एसी के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। Cabin Noise, तो अगर हम लोग Cabin Noise के बारे में बात करते हैं तो इसमें थोड़ा सा मुझे लगा कि इम्प्रूवमेंट और थोड़ा हो सकता था इस प्राइस के गाड़ी में। फॉर एग्जांपल, अगर आप सिटी में नॉर्मल ड्राइविंग करोगे 50, 60, 40 के स्पीड में तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। लेकिन आप गाड़ी को ज़्यादा खींचना चाहते हो, अगर आरपीएम आपका टू थाउजेंड के ऊपर जाता है तो एक इंजन नॉइज़ आपको मिलता है। इंजन ऑलरेडी इंसुलेटेड है बट स्टिल थोड़ा बहुत केबिन में आवाज़ आता है जब आरपीएम 2000 के ऊपर जाता है, स्पेशली 2500 क्रॉस करने के बाद थोड़ा सा नॉइज़ आता रहता है। दूसरी चीज़ है, गाड़ी जब 90 के ऊपर स्पीड पकड़ लेता है तो हवा का जो नॉइज़ है थोड़ा बहुत अंदर आता है। अगर आप म्यूज़िक सिस्टम को चलाएंगे तो दोनों ही इंजन नॉइज़ और जो हवा का नॉइज़ है आपको ज़्यादा कुछ फील नहीं होगा। अगर म्यूज़िक सिस्टम नहीं चलाएंगे तो फील होगा। मुझे लगता है इतना कुछ कंसर्न का बात नहीं है, बट हाँ इतने महंगे गाड़ी में थोड़ा और इम्प्रूवमेंट हो सकता था। तो दोस्तों ओवरऑल मैं बोल सकता हूँ कि Honda City long range driving के लिए एक बहुत ही परफेक्ट कार है। थोड़ा बहुत प्रोज एंड कॉन्स सब में होता है, कोई भी गाड़ी परफेक्ट नहीं होती है, तो आपको गाड़ी देखनी पड़ती है आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। I think मेरी जो रिक्वायरमेंट है उसमें Honda City परफेक्टली फिट बैठती है। तो ये जो मैंने मेरा ड्राइविंग एक्सपीरियंस शेयर किया, आपकी उसके ऊपर क्या ओपिनियन है आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर करना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। इससे हम लोगों को मिलेगा मोटिवेशन और हम लोग ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए और लेके आएंगे। Thank you.